नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel ITI 360 degrees में। जिन छात्रों ने फर्स्ट मेरिट लिस्ट में अपना फ्लॉट करवाया था, फिलहाल उनका जो है रिजल्ट आ चुका है, मैंने बताया था। फिर भी अगर आपको नहीं पता है S C B T U P dot in पर आप लोग जाएंगे और यहाँ पर देखेंगे कि प्रथम चरण के आवंटन के उपरांत उच्चीकरण का परिणाम राजकीय I T I college में, मतलब गवर्नमेंट I T I में एडमिशन लिया, फ्लोट पे अगर आपने क्लिक किया था फर्स्ट एडमिशन में तो इस लिंक पे क्लिक करके अपना result चेक कर लें। अब बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं कि मेरा फ्लोट हो गया है, या तो ट्रेड चेंज हो गई है या फिर ट्रेड नहीं चेंज हुई है, सिर्फ कॉलेज चेंज हुआ है या फिर दोनों चेंज हो गया है। तो ऐसे में हमें क्या करना चाहिए? क्या ऑटोमेटिक मेरा एडमिशन दूसरे ट्रेड में हो जाएगा या फिर मैं दूसरे कॉलेज में नहीं जाऊंगा, मेरा एडमिशन हो जाएगा, क्या होगा? इसके बारे में आज डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। जितने भी पॉसिबल केस बनते हैं सारे केस मैं आपको बताऊंगा। खुद गवर्नमेंट आईटीआई में मैं टीचर हूं, क्या-क्या प्रोसेस से गुजरना पड़ता है, क्या आपको करना पड़ेगा, क्या आपको नहीं करना है, वो सारी चीज़ें मैं आज इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा, अपना एक्सपीरियंस बताऊंगा। और साथ में आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पर सारी चीज़ें गवर्नमेंट आईटीआई द्वारा या फिर सरकार द्वारा प्रमाणित होती वही बताया जाता है। किसी प्रकार का कोई फालतू चीज़ या फालतू कोई भी चीज़ें यहाँ पर आप लोगों को नहीं बताई जाएंगी। बच्चों के जो वेलफेयर होता है उसके लिए ही ये चैनल चलाया जाता है। वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं आपको जो पॉसिबल केसेस हैं, फ्लोट के ऑप्शन पे जिसने टिक किया है उसके result में क्या लिख के आया है, क्या चीज़ें हैं, उसके आधार पे आप लोगों को क्या-क्या करना है, सबको अलग-अलग काम करना है, वो सारी चीज़ें मैं आपको डिस्कस कर लेता हूँ, समझा देता हूँ। थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा ताकि आपको भविष्य में दिक्कत ना हो। चलिए शुरू करते हैं। अगर आपने फ्लोट पे टिक किया है और आपका अगर कोई कॉलेज भी चेंज नहीं हुआ है और ना ही कोई ट्रेड चेंज हुई है, अगर आप फ्लोट वाले result पर टिक करते हैं, चेक करते हैं, तो वहाँ पर लिख के आता है आपका आवंटन पूर्ववत है। यानी कि आपका आवंटन पूर्ववत का मतलब होता है कि आपका आवंटन मतलब पहले के ही तरह है। जिस कॉलेज में, जिस ट्रेड में आपने एडमिशन लिया है उसी ट्रेड में, उसी कॉलेज में ऑलरेडी आपका एडमिशन हो गया है। अब आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने फ्लोट वाला result देखा है और अगर आपका यही आता है परिणाम, आपका आवंटन पूर्ववत है, तो आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। मतलब आपका ना तो ट्रेड चेंज हुई है और ना ही कॉलेज आपका चेंज हुआ है। तो ट्रेड और कॉलेज कुछ भी नहीं चेंज हुआ है। ऑलरेडी जिस ट्रेड जिस कॉलेज में आपने एडमिशन लिया था फर्स्ट मेरिट लिस्ट में, उसमें आपका लॉक हो गया है, उसी में अब आपको पढ़ना है। तो आपको अब कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। उस कॉलेज से जब भी कॉल आएगी तो आप क्लास करने चले जाएंगे। दूसरे ऐसे बच्चे जो अपना परिणाम देख रहे हैं और परिणाम में देख रहे हैं कि कॉलेज चेंज हुआ है, ट्रेड चेंज नहीं हुई है, तो जब आप रिजल्ट देखेंगे तो उसमें लिख के आएगा कि पहले किस कॉलेज में है और बाद में किस कॉलेज में है, पहले किस ट्रेड में है और बाद में किस ट्रेड में है, उच्चीकरण ट्रेड, उच्चीकरण कॉलेज, ये सारी चीज़ें लिख के आती हैं। तो अगर आपका कॉलेज चेंज, आप केवल आपका कॉलेज चेंज हुआ है, ट्रेड चेंज नहीं हुई है। अगर आपका कॉलेज चेंज हो गया है, मतलब पहले जैसे मान लीजिए एक एग्जांपल बता रहा हूँ, जैसे मेरा जो कॉलेज है वो government ITI college Mirganj Bareilly, जिसमें मैं पढ़ाता हूँ, तो वहाँ पर अगर आपका मीरगंज से आपका सीबीगंज बरेली में हो गया है, मतलब आपका कॉलेज चेंज हो गया और ट्रेड मान लीजिए आपका फिटर में आया है तो फिटर में ही है, तो आपको क्या करना होगा, जो पहले वाला कॉलेज है जहाँ पर आपने फर्स्ट मेरिट लिस्ट में एडमिशन लिया है उस कॉलेज में आप जाएंगे, वहाँ से आपके जितने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपको वापस किए जाएंगे। साथ में आप लोगों को वहाँ पर एक फ़ीस का लेटर दिया जाएगा, क्योंकि फ़ीस तो आपने ऑलरेडी जमा कर दी है पहले वाले आईटीआई में, तो दोबारा आपकी फ़ीस नहीं लगनी है। तो एक फ़ीस वाला लेटर आपको मिलेगा, साथ में आपके जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स कुछ भी जमा हुए हैं जैसे टीसी सीसी वगैरह, तो वो सारी चीज़ें आपको वापस मिल जाएंगी। और अगर आपने कोई टेंथ की मार्कशीट वगैरह भी कहीं दी हुई है तो वो भी आपको वापस मिल जाएगी। फिर उस फाइल को लेके, उस लेटर को लेके आपको दोबारा दूसरे आईटीआई में जाना होगा जिस आईटीआई में चेंज होके आपको मिला है। तो अगर आपको सिर्फ कॉलेज चेंज हुआ है तो आपको पुराने कॉलेज में जाके पहले अपनी फ़ाइल और एक फ़ीस का लेटर लेके फिर नए वाले कॉलेज में जाके सेम वही प्रक्रिया दोहरानी है जो फर्स्ट वाले फर्स्ट वाले एडमिशन के टाइम आपने दिया था। तो वो सारी चीज़ें फिर से आपको करनी पड़ेंगी, बस आपकी फ़ीस नहीं लगेगी इसमें, फ़ीस का लेटर से आपको फ़ीस जो है वो कंसीडर कर ली जाएगी। अब हम बात करते हैं केवल ट्रेड चेंज हुई है, कॉलेज चेंज नहीं हुआ है। कॉलेज चेंज नहीं हुआ है मतलब कॉलेज आपका पहले भी वही था, अब जो उच्चीकृत हुआ है वहाँ पर भी कॉलेज आपका सेम है, बट ट्रेड आपकी मान लीजिए पहले फिटर थी, अब इलेक्ट्रीशियन हो गई है। तो अगर आपका कॉलेज चेंज नहीं हुआ है, कॉलेज वही है और सिर्फ ट्रेड चेंज हुई है, तो आपको क्या करना होगा, जो आपका परिणाम है अभी उच्चीकरण वाला, इसकी एक प्रिंट आउट निकाल के आपको उसी कॉलेज में चला जाना है, क्योंकि आपका कॉलेज तो चेंज हुआ नहीं है, तो सिर्फ वही जो उच्चीकरण का परिणाम है उसका प्रिंट आउट निकाल के आपको अपने उसी कॉलेज में जमा कर देने हैं। तो ऑलरेडी वो फाइल आपकी पहले वाली ट्रेड से हटा के और वो जो आपका अभी आप रिजल्ट जो सबमिट करेंगे उस रिजल्ट के साथ नए वाले ट्रेड में सम्मिलित कर दिया जाएगा। तो सिंपल सी प्रोसेस ये है, मगर आपको कॉलेज जाना चाहिए, कॉलेज आपको जाना पड़ेगा और वहाँ से आप वो उच्चीकरण का परिणाम जमा कर देंगे। चलिए अब ये है चौथा ऑप्शन, या तो ट्रेड और कॉलेज दोनों चेंज हो गए हैं। देखिए आपका पहले कॉलेज कुछ और था, अब दूसरा कॉलेज हो गया है, पहले ट्रेड कुछ और थी और ट्रेड अब जो है वो दूसरी हो गई है। तो देखिए जब भी कॉलेज चेंज होता है तो आपको क्या करना होता है, पुराने वाले कॉलेज में जहां आपने फर्स्ट मेरिट लिस्ट में एडमिशन लिया था उस कॉलेज में जाना है, वहां से अपनी फ़ाइल लेके आनी है। पहले तो जो उच्चीकरण का परिणाम है, जो रिजल्ट है अभी वाला, ये रिजल्ट की कॉपी वहाँ पर ज़रूर लेके जाएगा। जो पहला वाला मैंने दूसरा वाला केस बताया था इसमें भी आपको रिजल्ट की कॉपी लेके जाना है, और चौथी वाली जो है इसमें भी रिजल्ट की कॉपी लेके जाना है और वहाँ पर दिखाना है सर मेरा कॉलेज चेंज हो गया, मेरी ट्रेड भी चेंज हो गई है। तो पुराने वाले आईटीआई से आपको फाइल के जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स हैं जितने भी लगे हैं वो दे दिए जाएंगे।
साथ में आपको एक फ़ीस का लेटर दे दिया जाएगा। उस लेटर को, उस ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स को लेके आपके नए वाले कॉलेज में जाके वो फ़ीस वाला लेटर दे देना है, तो आपकी फ़ीस नहीं लगेगी। बाकी एडमिशन की पूरी प्रोसेस जो है वो फर्स्ट की तरह सेम रहेंगी जैसे आपने पहले एडमिशन लिया था पुराने वाले कॉलेज में। तो ये चारों ऑप्शन मैंने बता दिए हैं। अगर किसी का कुछ भी चेंज नहीं हुआ तो कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, ऑलरेडी आपका एडमिशन लॉक हो गया है। कॉलेज अगर चेंज हुआ है तो पुराने वाले कॉलेज में रिजल्ट लेके जाएंगे उच्चीकरण का और वहाँ से फाइल ले लेंगे और एक फ़ीस का लेटर लेके नए वाले कॉलेज में चले जाएंगे। अगर कॉलेज चेंज नहीं हुआ है और सिर्फ ट्रेड चेंज हुई है तो उसी कॉलेज में जाके उच्चीकरण का परिणाम दे के बस आपका एडमिशन ट्रेड चेंज ऑटोमेटिक हो जाएगी। दोबारा आपको कोई भी डॉक्यूमेंट्स भरने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर कॉलेज और ट्रेड दोनों चेंज हुए हैं तो पुराने वाले कॉलेज में जाके रिजल्ट दिखा के वहाँ से फ़ीस का लेटर और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेके आपको नए कॉलेज में जाके फिर से एडमिशन लेना पड़ेगा। तो ये पूरी प्रोसेस है। अगर इसमें आपको कोई समझने में दिक्कत हुई हो, आ, कुछ भी आपको समझ में नहीं आया हो तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, हम आपकी पूरी हेल्प करने की कोशिश करेंगे। साथ में एडमिशन का पूरा प्रोसेस सिंपल तरीके से और पूरा क्लैरिटी के साथ मैं आपको बताते जा रहा हूं, तो आप लोग चैनल पर ज़रूर विजिट करके और उसको सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल पर अवश्य प्रेस करें। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।